नमस्कार दोस्तों, आज अपन गोट फार्म के अंदर पूरा दिन का क्या शेड्यूल होना चाहिए, बकरियों को कैसे ट्रीट करना चाहिए, उनको क्या खिलाना चाहिए, किस टाइम पे खिलाना चाहिए, ये सब चीज़ों के ऊपर बात करने वाले हैं। इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखिए, आपको पूरा समझ में आएगा क्या क्या स्टेप्स अपने को फॉलो करने के हैं। तो पहले अपना जो भी फार्म हो, मतलब कितना भी अच्छा हो, कितनी भी बकरियों का हो, मिट्टी के फ्लोर का हो या कंक्रीट के फ्लोर का हो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उसके अंदर अपने बकरियों को अच्छा क्वालिटी का जो पीने का पानी होता है, वो अच्छा क्वालिटी का पीने का पानी ट्वेंटी फोर बाई सेवन, मतलब चौबीस घंटे उनको अवेलेबल करके रखिए। मतलब फार्म के अंदर रख दीजिए, जिधर जाके बकरियां पानी पी सकती है इजीली। उनको जब भी प्यास लगे, सुबह लगे, शाम में लगे, दोपहर में लगे, रात में लगे, तब उनको वो पानी मिलना चाहिए पीने के लिए, अच्छा क्वालिटी का पानी। जो पानी अपन पी सकते हैं, ह्यूमन बॉडी के लिए जो पानी अच्छा है, उस टाइप का अच्छा क्वालिटी का पानी बकरियों को पीने के लिए रख दीजिए, जो बकरियां चौबीस घंटे में कभी भी पी सकती है, ऐसा अच्छा क्वालिटी का पानी रख दीजिए। दूसरी बात रही जो मिनरल और कैल्शियम के जो ब्लॉक्स रहते हैं, जो ईंटें रहती है मिनरल की और कैल्शियम की, उसका ज़्यादा प्राइस नहीं रहता, वो भी आपके फार्म के अंदर लगा दीजिए। एक एक ईंट मिनरल का और कैल्शियम का एक एक ईंट दोनों भी एक एक लगा दीजिए आपके फार्म के अंदर, नहीं तो कंबाइन दोनों का एक होगा तो भी चलेगा। क्योंकि जो भी बकरियाँ के इनफर्टिलिटी के, ग्रोथ के, बकरी के डेवलपमेंट के या जो गाभिन रहने के जो भी प्रॉब्लम रहेगी वो सॉल्व हो जाएगी। बकरी का दूध के जो प्रॉब्लम रहेगा वो भी सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि क्या होता है, जब इस दोनों चीज़ों की डिफिशियंसी नहीं रहेगी तो बकरी फुल आउटपुट से काम करेगी, उसका दूध भी अच्छा रहेगा और वो गाभिन भी टाइमिंग के टाइम भी टाइमिंग के टाइमिंग पे हो जाएगी। ऐसा है। ये दोनों चीज़ पहले अपने को करने का है। एक तो ट्वेंटी फोर बाई सेवन उनको पानी रखने का है और दूसरा कैल्शियम और मिनरल की ईंटें उसके अंदर फार्म के अंदर उनके बाड़े में रखनी है। जिधर भी बकरियां रहती है, जिधर भी बकरियों को अपन रखते हैं उस जगह पे पानी और कैल्शियम की ईंट रखनी है। बात रही अभी खाने की और पूरे दिन में क्या शेड्यूल होना चाहिए, तो सुबह में कोई भी बकरी का कैसा भी फ्लोर हो, मिट्टी का हो या कंक्रीट का हो, तो उसको क्लीन करना चाहिए। नीचे का जो भी फ्लोर हो उसको अच्छे से क्लीन करना चाहिए, क्योंकि क्या होता है, बकरी के यूरिन से जो अमोनिया, जो नाइट्रोजन डेवलप होता है, वो ग्रोथ के लिए हानिकारक होता है। उसकी वजह से ग्रोथ ज़्यादा तेज़ी से नहीं हो पाती बकरी की। इसलिए नीचे का फ्लोर अच्छे से क्लीन कीजिए। हर रोज़ दिन में दो बार किया तो अच्छी बात है, नहीं तो मिनिमम एक बार तो उसको क्लीन ही करना ही करना चाहिए। ऐसा है, नीचे का फ्लोर अच्छे से क्लीन करिए। और उसके बाद बकरी को सुबह के टाइम पे सात आठ बजे के करीब उसको अपन दाना खिलाएंगे, या जो भी खुराक आप खिलाते हो उसको पहले खिलाइए। ग्रीन फोडर या हरा चारा, सूखा चारा डालने के पहले उसको खुराक खिलाइए, क्योंकि जब खाली पेट रहता है तो जो कोई भी जानवर हो उसकी ग्रास्पिंग पावर अच्छी रहती है, मतलब वो उसका ग्रास्प अच्छे से कर लेता है। जो खुराक रहता है उसको अच्छे से अच्छा पचा पचा के उसको बॉडी के लिए यूज़ करेगा वो। नहीं तो आप उन उसको हरा चारा डालने के बाद खुराक खिलाएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा खुराक अपने बॉडी के लिए नहीं यूज़ कर पाएगा। इसलिए खुराक को सुबह के टाइम में पहले खुराक को खिलाइए। खुराक खिलाने के बाद उसको अपन ग्रीन फोडर खिलाएंगे, हरा चारा खिलाएंगे। तो हरा चारा की कितनी क्वांटिटी होनी चाहिए और सूखे चारे की कितनी क्वांटिटी होनी चाहिए वो मैं बताता हूँ।
बकरी की बॉडी के ग्रोथ के लिए उसको मिनिमम चार से पाँच के जी अपने को चारा चाहिए। तीन से पाँच के जी दिया तो भी चलेगा। अच्छा क्वालिटी का चारा रहेगा, हाई प्रोटीन का, हाई मिनरल का चारा रहेगा तो तीन से पाँच के जी दिया तो भी चलेगा।
सही।
तो ग्रीन फोडर के अंदर आपको खाली एक ही फोडर नहीं खिलाएगा, खिलाने का, मतलब मेथी घास पकड़ेगा तो मेथी घास ही नहीं खिलाएगा, खिलाने का, या अपन उसको कोई पत्तियाँ दे रही है, जैसे कि अपन उसको subabul दे रहे हैं तो subabul ही नहीं खिलाने की, सब मिक्स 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 करके खिलाने का है उनको अपने को।
तू कर। हाँ। सही पाड़ा में तू भी जाई। ना। तू जा ना। हाँ तो बाहर आया। अच्छा तो वो अच्छो रगड़ दे।
जैसे समझो अपने को मेथी घास भी खिलाने का है उसको, subabul भी खिलाने की है, मोरिंगा की पत्तियाँ हो भी तो भी खिलाने की है उसको भी, और भी जो हत्ती घास बोलते हैं, गिन्नी घास बोलते हैं, और भी आपके पास जो भी फोडर रहेगा, मकई, मकई का हरी हरी मकई कुट्टी करके वो भी खिला सकते हैं।
यो। हल्का तरफ़ मिल रही है हाँ?
जो भी आपके पास रहेगा उसको अलग अलग टाइप के फीड खिलाए, क्योंकि क्या होता है ह्यूमन बॉडी भी अपन हर रोज़ एक ही सब्जी नहीं खा सकते, अपने को हर दिन अलग अलग कोई तो सब्जी चाहिए, क्योंकि एक चारा खिलाएंगे तो उनके बॉडी के लिए बहुत सारे मिनरल्स, बहुत सारे कंटेंट, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स लगते हैं बॉडी के ग्रोथ के लिए बकरियों को, तो ग्रो नहीं कर पाएगी। इसलिए क्या करिए, थोड़ा बहुत मतलब सुबह के टाइम में अपन ने उसको मेथी घास खिलाया तो दोपहर सॉरी शाम के टाइम में उसको मोरिंगा की पत्ती और अपना subabul खिलाए, नहीं तो उसके जगह पे आप दूसरा कोई आपके पास हरा चारा है तो उसको खिला सकते हैं, अपन हत्ती घास खिला सकते हैं उसको, दशरथ घास होता है वो खिला सकते हैं, अपन कुट्टी करके भी उसको खिला सकते हैं, या डायरेक्टली उसको बांध के रख के आपके पास गवान वगैरह वैसे सिस्टम नहीं रहेगी तो उसी टाइप से भी खिला सकते हैं। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखिए। और जो भी सूखा चारा मिनिमम एक के जी पर डे जानवर को एक के जी मतलब आधा के जी सुबह आधा के जी शाम में, इस तरह से उसको सूखा चारा भी चाहिए। सुबह में जब चारा खिलाएंगे अपन, सपोज सुबह में चारा खिला दिया उसको अपन ने दो के जी हरा चारा और आधा के जी सूखा चारा ऐसे मिला के खिला दिया, दस बजे अपन ने उसको खिला दिया, तो एक उसको खुला छोड़ दीजिए, मतलब खाना खाने के बाद उनको बकरी उनको लिए ऐसा खुला एक जगह बनाइए या जाली मार के बना दीजिए, क्योंकि जो अंदर रहती है अपने फार्म के अंदर, अपने शेड के अंदर जो रहती है, तो उसको बाहर घूमने के लिए जगह होनी चाहिए, वो बाहर आके छाँव में ऐसे बैठने के लिए जगह बना दीजिए, क्योंकि वो एक ही जगह पे रहेगी तो ज़्यादा हेल्दी नहीं हो पाएगी, उसको थोड़ा घूमने फिरने के लिए भी जगह एडजस्ट कर दीजिए। और फिर शाम को, अभी सुबह के टाइम का हो गया, वो पानी भी उनको अवेलेबल करके रखा है अपने ट्वेंटी फोर बाई सेवन, तो जब चाहे उनका मन करे तब पानी पी सकते हैं। और शाम के टाइम में चार से पाँच बजे के करीब फिर शाम का चारा आप उनको खिला दीजिए। और शाम का दा-, शाम को भी आप दाना खिलाते तो पहले दाना खिला दीजिए, बाद में चारा खिला दीजिए। नहीं तो बकरियों के लिए ज़्यादा प्रोटीन का दाना खिलाने की कोई ज़रूरत नहीं, कम प्रोटीन का मकई, गेहूँ इस टाइप का जो भी दाना जो अपने को कम प्राइस में मिल रहा है तो उसको खिला दीजिए, लेकिन अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। तो सुबह में पहले दाना खिलाने का, उसके बाद अपने को उसको फोडर खिलाने का, ग्रीन फोडर और ड्राई फोडर। उसके बाद उसको आराम करने के लिए, बैठने के लिए छोड़ दीजिए। फिर शाम को टाइमिंग में पाँच, चार से पाँच बजे के करीब फिर से उनको चारा डाल दीजिए, जो भी अपना सूखा चारा है और हरा चारा है। लेकिन चारे में चेंजेस होने चाहिए, चारे में वैरायटी होने चाहिए, जो चारा अलग अलग टाइप का होना चाहिए। और ड्राई फोडर में कोई लोग बोल रहे हैं कि यही पत्ती अपने को ड्राई फोडर में खिलाने की है, जो कोई बोल रहे हैं कि चने का भूसा खिलाएंगे, कोई बोल रहे हैं कि तूर का भूसा खिलाएंगे। जो भी हो आपके पास, जो भी ड्राई फोडर अवेलेबल हो, खाली एक ध्यान रखिए, कोई भी फोडर हो, ग्रीन हो या ड्राई हो, उसके ऊपर फंगस नहीं लगना चाहिए, उसको बुरशी नहीं लगना चाहिए। बुरशी लगा हुआ चारा मत खिलाइए कोई भी जानवर को। तो अच्छी क्वालिटी का ड्राई फोडर, मतलब आप अपने पास जो कई लोगों के पास ओनियन का खेत होता है, मतलब जो प्याज का खेती करते हैं, तो प्याज के जो टॉप्स होते हैं ऊपर के, वो भी आप ड्राई चारे में खिला सकते हैं। या आपके पास तुअर का भूसा हो, चने का भूसा हो, किसी भी चीज़ का जो भूसा हो जो जानवर खा सकते हैं, अपनी बकरी खा सकते हैं, उसको आप ड्राई पाउडर में खिला सकते हैं। ऐसा नहीं कि अपने को हरी पत्ती ला के ही उनको खिलाने का है, या अपने को तुअर का भूसा ही ला के उनको खिलाने का है, या अपने को चने का ही भूसा खिलाने का है, वैसा कुछ नहीं। जो आपको नियर बाय कम प्राइस में अच्छे क्वालिटी का जो ड्राई पाउडर मिल रहा है उसको खिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो ये हो गया पूरा फोडर मैनेजमेंट पूरा दिन का। तो ये सब चीज़ें अपने फार्म के अंदर ध्यान में रखो, ये सब आ, काम अपने फार्म के अंदर होना चाहिए, मतलब फोडर के रिगार्डिंग। और बाकी जो ये रहा पूरा शेड्यूल जो अपना रेगुलर बकरी है उसका, जो दूध पीने वाले बच्चे होते हैं तो उसको सुबह और शाम में दो टाइम दूध पीने के लिए बच्चों को छोड़ दो बकरी के पास, बाकी टाइम में बकरों बच्चों को अलग रखिए बकरियों से, ओके। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखिए। और जो बकरी के बच्चे सपोज बकरियां गाभिन है उनको अलग रखिए, जो खाली बकरियां है, जो ब्याही हुई बकरियां है, उनसे गाभिन बकरियां अलग रखिए, क्योंकि गाभिन बकरियां थोड़ी सुस्त होती है और जो खाली बकरी है उन्होंने उसको आ, मार दिया तो उसके अबॉर्शन हो सकता है, इसलिए गाभिन बकरियों को अलग रखिए। और इसके अलावा आपको डेली रूटीन मैनेजमेंट में जो भी कुछ प्रॉब्लम आ गया तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, इसके ऊपर आप कॉल कर सकते हैं। मतलब जो भी फार्म के रिगार्डिंग या बकरियों को रखने के रिगार्डिंग, बकरियों के बच्चों के रिगार्डिंग कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को अपनों अपने दोस्तों के अंदर शेयर कीजिए, क्योंकि हर एक को मालूम होना चाहिए बकरियों का किस टाइप से फीडिंग वगैरह क्या सिस्टम रखना चाहिए इसके रिगार्डिंग, ओके। तो थैंक यू एवरीबॉडी। आपने इस वीडियो को आपको पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और बेल आइकॉन को भी हिट कर दीजिए। Thank you everybody, thank you so much.